Hello friends, welcome to EveryExam Trick. दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे उत्तल दर्पण द्वारा अपवर्तन के लिए क्या फार्मूला होता है। दोस्तों class 12 का ये महत्वपूर्ण टॉपिक है, physics का class 12 का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चंस प्रूफ करने के लिए आपको आ जाते हैं, बोर्ड एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि गोलीय दर्पण द्वारा अपवर्तन का सूत्र स्थापित कीजिए। दोस्तों यह सूत्र होता है एन टू बटे V minus N one upon U बराबर N two minus N one upon R. इसको प्रूफ करने के लिए आप दो माध्यमों का प्रयोग कर सकते हैं, दो तरीके से, या तो उत्तल दर्पण द्वारा अपवर्तन या फिर अवतल दर्पण द्वारा अपवर्तन। दोस्तों इस वीडियो में हम उत्तल दर्पण द्वारा अपवर्तन, अ, होने पर इस सूत्र को कैसे प्राप्त किया जाता है उसके बारे में जानेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने, होने वाली है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। उससे पहले यदि आप नए हैं चैनल पे, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिएगा, मात्र एक सेकंड का समय लगेगा, उसके बाद आप हमसे जुड़ जाएंगे, फिर कोई वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों आपको सबसे पहले कुछ चीज़ें जाननी आवश्यक हैं, जैसे कि स्नेल का नियम क्या होता है या फिर किस माध्यम के सापेक्ष किसका अपवर्तनांक किस प्रकार से निकाला जाता है। आपको पता है यहाँ पे यह एक माध्यम है और यह एक माध्यम है। मैंने इन दोनों माध्यमों को एक और उत्तल सतह से अलग किया हुआ है। यहाँ पे देखिए यह उत्तल सतह है और इस उत्तल सतह से मैंने इस माध्यम को और इस माध्यम को अलग किया है। इस माध्यम का अपवर्तनांक एन वन है और इस माध्यम का अपवर्तनांक एन टू है। यहाँ पे मैंने कोई वस्तु रखा है, ऑब्जेक्ट रखा है, और यह जब यहाँ से निकलने वाली प्रकाश की किरण जब इस उत्तल दर्पण से टकराएगी तो टकराने के बाद आपको पता है कि यह माध्यम कैसा है, विरल है, और यह अंदर वाला माध्यम कैसा है, सघन है। जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाएगी तो अभिलंब की ओर झुक जाएगी। यहाँ पे अभिलंब बना हुआ है जो कि वक्रता केंद्र सी पर मुख्य अक्ष को काट रहा है। यह मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली किरण है, प्रकाश की किरण, और यहाँ पे यह ए कोण पे जाने वाली किरण है। जब यहाँ से टकराएगी तो अभिलंब की ओर झुकेगी और ऐसे आके यहाँ पे इमेज का निर्माण करेगी। चूँकि यहाँ पे दो किरणें आके मिल रही हैं इसलिए यहाँ पे इमेज का निर्माण होगा। एक तो ये वाली किरण और एक मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली किरण, दोनों जाके यहाँ पे मिलेंगे और यहाँ पे इमेज का निर्माण होगा। अब यहाँ पे चूंकि यह कोण आपतन कोण है तो यहाँ पे आपतन कोण आई मान लेंगे। यहाँ पे अभिलंब की ओर झुकी है तो यहाँ पे अभिलंब की ओर झुकने पर अपवर्तन कोण है, अपवर्तन कोण आर मान लेंगे। यह कोण मान लेते हैं कि ए है, इस कोण को मान लेते हैं बी है और इस कोण को मान लेते हैं सी है। चूँकि यह ध्रुव है तो ध्रुव से वक्रता केंद्र के बीच की दूरी वक्रता त्रिज्या कहलाएगी। ध्रुव से वस्तु की दूरी यू से प्रदर्शित करेंगे और ध्रुव से इमेज की दूरी को वी से प्रदर्शित करेंगे। निश्चित तौर से यहाँ तक चीज़ें समझ में आई होंगी, फिगर समझ में आया होगा। यदि फिगर समझ में आया है चैनल को, अ, सब्सक्राइब और लाइक करिएगा। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कैसे इसको सॉल्व करना है।
बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व करेंगे, आपके दिमाग में तुरंत बैठ जाएगा, बस आपको ध्यान से इस वीडियो को देखना है। यहाँ पे देखिए स्नेल के नियम से, स्नेल का नियम क्या होता है? स्नेल का नियम ये होता है कि साइन आई बटे sine R is equal to पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक। यहाँ पे साइन आई बटे sine R is equal to पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक, यह चीज़ होता है। अब यदि यह कोण, यह आपतन कोण और यह अपवर्तन कोण बहुत छोटा हो तो हम साइन आई के जगह पे आई तथा साइन आर के जगह पे आर लिख सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि साइन जीरो अंश का मान जीरो होता है। इसका मतलब यदि यह कोण बहुत छोटा हो तो हम साइन को हटा सकते हैं, इसलिए यहाँ पे लिखा जा सकता है चूँकि sine I is equal to I व sine R is equal to R लिखा जा सकता है। इसी कारण से यह जो लिखा है इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, आई बटे आर बराबर। यहाँ पे चूँकि पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक है, इसको लिख सकते हैं एन टू बटे एन वन। अब यहाँ पे इसका हम तिर्यक गुणा कर लेंगे, इसका इधर गुणा हो जाएगा और इसका इधर गुणा हो जाएगा, हमको यहाँ पे मिलेगा I N one बराबर आर एन टू. इसको हम समीकरण एक मान लेंगे। यहाँ तक समझ में आया है तो निश्चित तौर से आगे चीज़ें भी समझ में आने वाली हैं। अब देखिए यहाँ पे आई और आर का मान हमें रखना पड़ेगा। यहाँ पे फिगर में देखेंगे और फिगर से हम आई और आर का मान यहाँ पे हम रखेंगे। अब चूंकि आपको पता है कि यह आपतन कोण आई है तथा यह अपवर्तन कोण आर है, चूंकि आपको पता है यह भी कि बहिर्मुखी कोण, कोण का मान किसी भी त्रिभुज के बचे हुए शेष दो अंतः कोणों के योग के बराबर होता है। इसका मतलब यह है यदि हम त्रिभुज बना दें और इन सभी का कुछ न कुछ एंगल होगा तो यह जो बाहर वाला एंगल है यह इसके और इसके योग के बराबर होगा। तो यहाँ पे देखिए यह ए कोण है, यह बी कोण है और यहाँ पे बहिर्मुखी कोण आई है, तो आई का मान क्या होगा, ए प्लस बी के बराबर होगा। इसको हम समीकरण दो मान लेते हैं। तथा यदि हम त्रिभुज लेते हैं एम सी आई, ये वाला त्रिभुज लेते हैं, ये वाला त्रिभुज लेते हैं, तो हमें बाहर कोण बी मिलेगा, तो बी बराबर हो जाएगा, यहाँ पे आर है यहाँ पे सी है, तो आर प्लस सी हो जाएगा। चूँकि हमको आर का मान निकालना है इसलिए आर बराबर यहाँ पे लिख देंगे बी माइनस सी, इसको समीकरण नंबर तीन मान लेंगे। अब आपको यहाँ पे आई और आर का मान समीकरण एक में रख देना है। समीकरण एक में यदि रखेंगे तो आपको मिलेगा A plus B into N one बराबर B minus C into N two, यह समीकरण फोर मान लीजिए।
यदि आपको कहीं नहीं समझ में आया है तो एक बार पीछे थोड़ा सा वीडियो करिए और फिर से देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ए और बी का मान और बी और सी का मान हमको यहाँ पे रखना पड़ेगा, तभी हमें जो है यह सूत्र प्राप्त होगा। अब हम फिर आएंगे अपने चित्र की ओर और चित्र में देखेंगे यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे सी है। और यदि इसको हम सीधी रेखा माने तो यह एक प्रकार से यहाँ पे लंब का काम करेगा और हमें तीन त्रिभुज प्राप्त होंगे, ओ एम पी प्राप्त होगा, एक एम पी सी प्राप्त होगा और एक एम पी आई प्राप्त होगा। ये बड़ा वाला त्रिभुज, तीन त्रिभुज प्राप्त होंगे और तीनों त्रिभुज में हम टेन थीटा का मान निकालेंगे। पहले त्रिभुज में टेन ए बराबर हो जाएगा, टेन ए बराबर लंब बटे आधार, लंब का मान है एच, एच मान लेते हैं, और आधार यहाँ पे यू है, चूँकि डायरेक्शन बाईं ओर है इसलिए यहाँ पे माइनस यू हो जाएगा। और फिर टेन बी का मान निकालेंगे तो टेन बी बराबर लंब बटे आधार, लंब का मान हम एच माने हैं और आधार का मान यहाँ पे आर है, यहाँ पे रेडियस है, चूँकि यह बाईं दाहिने ओर है इसलिए यहाँ पे प्लस लिए हैं, तथा टेन सी बराबर एच बटे यहाँ से यहाँ तक की दूरी टोटल प्रतिबिंब की दूरी है, तो प्रतिबिंब की दूरी यहाँ पे वी से लेंगे, चूँकि दाईं ओर है इसलिए पॉजिटिव लेंगे। हमें तीनों कोण का मान पता चल गया है। यदि कोण ए बी सी बहुत छोटे हों, लगभग जीरो के बराबर हों, जीरो अंश के बराबर हों, तो टेन को यहाँ भी छोड़ा जा सकता है। अतः ए का मान आएगा एच बटे माइनस यू, बी का मान आएगा एच बटे आर और सी का मान आएगा एच बटे वी. अब इन तीनों का मान आपको समीकरण नंबर चार में रख देना है और आपको जो प्राप्त करना है ये वाला फार्मूला आपको प्राप्त हो जाएगा। कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही आसान यह प्रूव है। ए बी और सी का मान यदि आप रखेंगे तो यहाँ पे एच बटे माइनस यू ए का मान है, बी का मान है एच बटे आर, कोष्टक के बाहर है एन वन बराबर बी का मान है एच बटे आर माइनस सी का मान है एच बटे वी, कोष्टक के बाहर है एन टू। समीकरण चार में, इस समीकरण में हमने ए बी और सी का मान रख दिया है। रखने के बाद हमको ये चीज़ें मिली हैं। अब चूंकि एच सब में कॉमन है, ऊपर की ओर सब में एच है, तो एच को बाहर ले आके काट सकते हैं। एच को काटने के बाद हमको क्या चीज़ें मिलेगा, यदि एन से हम गुणा कर देते हैं तो एन वन बटे minus U plus N one बटे आर बराबर एन टू बटे आर माइनस एन टू बटे वी हमको प्राप्त हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको वी वाला इधर लाना है, आर वाले को इधर लाना है। मतलब यह है कि जो सेम राशि के हैं उसको एक तरफ लाइए। तो यदि एक तरफ लाते हैं तो चूंकि यहाँ पे स्थान कम है तो आप यहाँ पे समझने की कोशिश करिएगा। मैं इसी पे समझाना चाहता हूँ क्योंकि यदि मैं पीछे ले जाऊँगा दूसरे पेज पे तो चीज़ें समझने में थोड़ा सा मुश्किल होगा। यहाँ पे देखिए एन वन बटे माइनस यू यहाँ पे है तो मैंने यहाँ पे लिख दिया, इसको उधर लेके जाएंगे तो यहाँ प्लस हो जाएगा, एन टू बटे वी हो जाएगा। यदि हम इसको इधर लाते हैं तो एन टू बटे आर माइनस एन वन बटे आर हो जाएगा। यहाँ तक चीज़ें समझ में आई? यदि नहीं समझ में आया है, यहाँ पे देखने में परेशानी हो रही है तो इसको मैं थोड़ा सा पर कर देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं आप, एन वन बटे minus U plus N two बटे वी बराबर एन टू बटे आर माइनस एन वन बटे आर. अब यहाँ पे देखिए इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, यदि हम इसको थोड़ा सा ऊपर लिखें, यहाँ पे यदि मैं इसको लिखता हूँ तो यहाँ पे मुझको प्राप्त हो जाएगा एन टू बटे वी को हम पहले लिख देते हैं तो यहाँ पे एन टू बटे वी मिलेगा माइनस एन वन बटे यू मिलेगा यहाँ पे बराबर। यदि हम एन टू बटे एन वन को इस तरीके से भी लिख सकते हैं और हमें यह समीकरण प्रूफ हो गया एन टू बटे वी माइनस एन वन बटे यू बराबर N two minus N one बटे आर. यह हो गया प्रूफ। निश्चित तौर से यह चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। कहीं भी नहीं समझ में आया है तो आप कमेंट ज़रूर करिएगा, कमेंट करेंगे तो आपको सोल्यूशन अगले वीडियो में मिलेगा। और आपको दो तीन बार यदि यह वीडियो देख लेते हैं तो आपका पाँच नंबर एकदम कन्फर्म हो जाएगा यूपी बोर्ड के एग्जामिनेशन में 2023 के। तो निश्चित तौर से वीडियो पसंद आया है, वीडियो पसंद आया चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो शेयर करिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।